तो प्यारे बच्चों, आज के इस लेक्चर में हम लोग देखेंगे कि रेडियो एक्टिविता क्या होती है और ये जो रेडियो एक्टिव किरणें हैं या कहो बेकुरल किरणें, ये क्या होती हैं। तो इसकी एक हम आपको रोचक कहानी सुनाते हैं और इस कहानी के ज़रिए ये आपको बहुत बढ़िया समझ आ जाएगा। तो देखो, था क्या, वैज्ञानिक बेकुरल जो था वो फोटोग्राफी करने का शौकीन व्यक्ति था। इन्हें फोटोग्राफी का काफ़ी शौक था। तो एक दिन की बात है, ये फोटोग्राफी करने के लिए निकले। तो वहाँ पर जो मैदान था, बढ़िया हरा भरा मैदान और नदी का किनारा था, ये वहाँ पहुँचे। तो इन्होंने देखा कि इनको वहाँ पर कुछ चमकीले छोटे-छोटे पत्थर पड़े मिल गए। तो वो पत्थरों में चमक थी, इसलिए इनको वो पत्थर बहुत भाए और इन्होंने क्या किया, उसमें के पाँच छः पत्थर उठा लिए और उठा करके अपने सूटकेस में रख दिए और वो सूटकेस में रख लिए जिसमें इनका फोटोग्राफी वाला कैमरा रखा था। और फिर इन्होंने ढेर सारी तस्वीरें वगैरह खींची और अपना सूटकेस ला करके रख दिए। अब जब सुबह हुई तो इन्होंने सोचा जो हम फ़ोटो खींच के लाए हैं, चलो अब उनको लैब में चल करके निकलवाते हैं। तो इन्होंने देखा कि रील में जितनी भी तस्वीरें थी वो सब की सब तस्वीरें क्या हो गई, गायब हो गई। अब ये बड़ा परेशान, आखिर तस्वीरें गई तो कहाँ गई। तो इन्होंने सोचा हो सकता है हमसे कैमरे का कोई बटन दब गया हो, इसलिए ये तस्वीरें डिलीट हो गई हों। तो ये फिर अगले दिन गए, फिर से फ़ोटो खींची और फिर से फ़ोटो खींच करके उसी सूटकेस में फिर से कैमरे को रख दिया। अगले दिन फिर देखा, फिर से रील गायब। अब ये बड़ा परेशान, ये तो बड़ी दिक्कत वाली बात है। तो उन्होंने किया क्या, फिर दिमाग लगाया थोड़ी देर, ऐसा क्यों हो सकता है। तो सोचा ऐसा तो नहीं कहीं जो हम पत्थर लेके आए हैं वो रखे हैं, कोई पत्थर ये दिक्कत कर रहे हों सूटकेस में। तो इन्होंने पत्थरों को क्या किया, निकाल दिया और निकालने के बाद में क्या किया, अलग रख दिया। फिर फोटो खींची तो अगले दिन देखा कि रील में सारी की सारी फोटो मौजूद हैं, कोई फोटो गायब नहीं हुई। इससे इन्होंने सोचा जो कुछ लोचा है इन्हीं पत्थरों में है और कहीं नहीं है। तो इससे निष्कर्ष क्या निकला कि कुछ पदार्थ जैसे कि यूरेनियम या उनके लवण, ये डिफिनेशन के माध्यम से, अब मैं डिफिनेशन पर आ गया हूँ। यूरेनियम या उसके जो लवण होते हैं उससे स्वतः क्या होती हैं, किरणें उत्सर्जित होती रहती हैं। तो ऐसे यहाँ पर आप देखिए जो पत्थर उठा के लाए थे उनसे एक प्रकार की स्वतः किरणें उत्सर्जित हो रही थी और ये किरणें किसी अपारदर्शी माध्यम को भेदने की क्षमता रखती हैं और ये जो है फोटोग्राफिक प्लेट को इफेक्टिव करती हैं, यानी कि कह सकते हो कि फोटोग्राफिक प्लेट पर अपना प्रभाव डालती हैं, क्योंकि अगर प्रभाव नहीं डालती तो जो फोटो वाली रील थी क्या उससे सारी फोटो गायब हो जाती? नहीं गायब होती, लेकिन वो गायब हो गई। तो ये जो किरणें थीं, तो इन्होंने देखा कि ये एक प्रकार की जो किरणें हैं जो फोटो की रील पर अपना प्रभाव डाल करके सारी फोटो को क्या कर रही हैं, डिलीट कर रही हैं। इसका मतलब इन अदृश्य किरणों का इन्हें नाम उस समय पता नहीं था, लेकिन कुछ दिनों के बाद इनका नाम रखा गया रेडियो एक्टिव किरणें। और चूंकि इनकी खोज बेकुरल के द्वारा हुई थी इसलिए इनको कह दिया गया बेकुरल किरणें भी कह दिया गया, यानी कि इन्हें बेकुरल किरणें भी कहते हैं। तो बच्चा ये वैज्ञानिक कहाँ के थे? ये फ्रांस के वैज्ञानिक थे। कहाँ के वैज्ञानिक थे? फ्रांस के वैज्ञानिक थे। और वो समय जो था वो क्या था? वो आपका समय हमने लिख रखा है अट्ठारह सौ छियानवे का था। कितना था डियर? बड़ा बड़ा लिखा है अट्ठारह सौ छियानवे ईस्वी। तो अठारह सौ छियानवे ईस्वी में कौन से वैज्ञानिक? हमने अभी कहा फ्रांस के वैज्ञानिक कौन थे? बेकुलर ने। बेकुरल ने क्या देखा कि यूरेनियम तथा इनके लवणों से, यूरेनियम तथा इनके लवणों से एक प्रकार की अदृश्य किरणें स्वतः ही उत्सर्जित होती रहती हैं। जैसे कि सूटकेस में जो पत्थर रखे थे उनसे क्या था, स्वतः ही किरणें तो निकल रही थी। तो इन्होंने देखा यूरेनियम तथा उ-, उसके लवणों से कुछ अदृश्य किरणें स्वतः ही उत्सर्जित होती रहती हैं, या कहो स्वतः निकलती रहती हैं। जो अभी हमने कहा, जो अपारदर्शी पदार्थों में क्या प्रवेश करने की क्षमता रखती हैं, और अभी हमने कहा था ये फोटोग्राफिक प्लेट को भी क्या करती हैं, प्रभाव डालती हैं। बस इन्हीं किरणों को क्या कहते हैं, इन किरणों को रेडियो एक्टिव किरणें कहते हैं। क्या कहते हैं? रेडियो एक्टिव किरणें। या इनकी खोज चूंकि बेकुरल ने की थी इसलिए इन्हें बेकुलर किरणें भी कहते, कहते हैं। और पदार्थ का यह जो गुण है, इस गुण को रेडियोएक्टिवता कहते हैं या रेडियोधर्मिता कहते हैं। ठीक है, अब देखिए, और ऐसे पदार्थों को रेडियोएक्टिव पदार्थ कहते हैं जिन पदार्थों से ये किरणें स्वतः उत्सर्जित होती रहती। तो पुनः एक बार देखते हैं हमने क्या कहा। अभी कहा कि सन अठारह सौ छियानवे ईस्वी का समय था। वो समय डियर क्या था? अठारह ईस्वी का, जिसमें हमारे फ्रांस के वैज्ञानिक कौन थे? बेकुरल। इन्होंने क्या देखा कि जब यूरेनियम तथा उसके लवणों से क्या होती हैं, कुछ अदृश्य किरणें खुद ही उत्सर्जित होती हैं, या कहो स्वतः निकलती रहती हैं, जिनका काम क्या होता है, अपारदर्शी पदार्थों में प्रवेश कर जाती हैं ये, या कहो जिनका काम अपारदर्शी अपारदर्शी पदार्थों में प्रवेश करना होता है या प्रवेश करने की क्षमता रखती हैं। तो जो अपारदर्शी पदार्थों में प्रवेश करने की क्षमता रखती हैं, साथ ही साथ ये फोटोग्राफिक प्लेट को भी कई पर क्या करती हैं, अपना प्रभाव डालती हैं। और इन्हीं किरणों को क्या कहते हैं, रेडियो एक्टिव किरणें, या फिर इनकी खोज बेकुरल ने की थी, अतः इनको बेकुरल किरणें भी कहा जाता है। और किसी पदार्थ से स्वतः ही किरणों के उत्सर्जित होने, होते रहने की ये जो घटना होती है, इस घटना को रेडियो एक्टिवता कहते हैं, अथवा इसे रेडियोधर्मिता के नाम से भी जानते हैं हम लोग, तथा ऐसे पदार्थ को रेडियो एक्टिव पदार्थ कहते हैं। तो ये बच्चा था हमारा रेडियो एक्टिवता क्या है, या रेडियो एक्टिव पदार्थ क्या है, या रेडियोधर्मिता क्या है। आज के इस लेक्चर में बस इतना ही, मिलते हैं अगले लेक्चर में। धन्यवाद।